तो आज की वरदान में जाने से पղे जो लोग इस पर पहली बारा आइं श्रुता आपके लिए ले लिंक दियां किया हुए इस YouTube चैनल के लिए जहां पर जाकरके आप प्लेलिस में जाकरके, योगासन्स, डाइट प्लाइन, चेर पर बाट करने वाले एकसी साइज इसके साथ मैं डिप्रेशन के बारे में और रिलेशन्शिप के बारे में बहुत सारे टॉपिक से आप एक्स्प्डोर कर सकते हैं जाकर नीचे तो आईए आज के हम इश्री वर्दान में आगे बढ़ें, दोसों उन्दिस विदिन की इश्री वर्दान में परमपिता परमात्मा हमारी वृत्ती हमारा आटिट्यूट चेंज करने के ले कहते हैं, ताकि ये कल्यूग का जो भार है, वो हटे और ये सत्यूग में आस्ते आस विद्क्तम होने शुरु हो जाएगी दुमिया, तो देखें बाबा कहते हैं, आज परमकुमारीज में कि परम्पित्प्रमात्म कहते हैं अपनी शुरेष्टि व्रित्ति द्वारा व्रितु मतला attitude द्वारा शुद्वॐयू मंधल बनाने वाले वायू मंधल शुद्वॐयूमंधल हम कये हम धूप जलाते हैं, zitा क्य juga हो इंसेंस जलाते हैं, अगरवलटी जलाते हैं तकि क्या हो घर का वायू मंडल सुङँनाते थो लेकिन उस वायू मंडल में अगर सोच ही गंदी हो एक दूसरे के पारे है अ dur music UK, BILL music के बारे हैं connecting hem hem जलती होागम को जलते हैं तो आप जितने भी आप अगर बत्ती जला लो, जितनी पूजा कर लो, जितनी घंटी बजा लो, वो घर में शान्ती ये खुशी आ ही नहीं सकती, आप सोची का इसके बारे में, और शान्ती खुशी नहीं, तो सेहत खराब होती, तो धन बिगड़ता है, धन आपका सब सेहत ब सुरिती के है, मैं पवित्रा आत्मा हूँ, आपको एक्जांपल दे रहे हैं, जिसके ब्रह्मकोमारीज में प्रैक्टिस करते हैं, ये सुवामान है, सिल्फ रिस्पेक्ट है, सिल्फ आफरमेशन कहीं आप इसको, सुवा को मान देना, दुनिया तो मान नी देगी आपको, जूटा मान देगी, आपके खुबसृती की पर मान देगी, धन जादौद़त की पर मान देगी, आपने कुछ उपलबदी पाई उसके पर मान देगी, प्रमोशन हुआ, अपोस्ट आपके उपर बढ़ गी, आपने थोड़ा बिसिस में प्रॉफट कर लिया, इसके लिए आ पहान पवित्र आत्मा हूँ, मैं सब में अच्छा देखने वाली आत्मा हूँ, मैं सद्गुण अपनाने वाली आत्मा हूँ, ये सारी चीज़ों क्या हो गई, ये सुवमान हो गई, है ना, मैं मधुर बोलने वाली आत्मा हूँ, मैं पवित्र सोचने वाली आत्मा हूँ, मै सहन करने वाली आत्मा, सामना करने वाली आत्मा, निरने शक्ति मेरे साथ है, ये सारी चीज़े स्वमान हो गए, तो जो सदा अपनी श्रिष्ट वृत्ति में स्थित रहते हैं, वे कभी किसी भी वायमंटल वाइब्रेशन में डगमग नहीं हो सकते, कोई आपको बहुत कुछ बुरा बुरा बुल दे, आप डगमग नहीं होंगे, हाँ, अगर आपकी गलती है, तो आप उसको, जैसे कहा है, मैं सहन करने वाली आत्मा, सहन शक्ति, आप सहन करेंगे, सामना करेंगे, वेक्ति का नहीं, अपने अंदर की गलतियों का, कमजोरियों का सामना करेंगे, हाँ मेरे अंदर है acceptance के द्वारा हां मैंने कबूल के मेरे अंदर एक कमजोरिया है और आगे बढ़ना यह सबसे मुश्किल चीज होती है इसको कहते हैं सेहन करने की शक्ति और सामना करने की शक्ति हम क्या करते हैं कोई किसने कुछ बुरा बला बोला हम उसका सामना करते हैं यह नही वृत्ति से ही वायूमंडल बनता है घर का वायूमंडल हो, office का वायूमंडल हो, business का वायूमंडल हो यदि आपकी वृत्ति श्रेष्ट है तो वायूमंडल शुद बन जाएगा अगर आपकी वृत्ति अगर आपका attitude आप जैसे एक boss के अंदर सब के अंदर गलतियां देखन यह importance चाहता है, कोई मेरे बारे में क्या बोल रहा है, जरा पता कर क्या हो तो जरा, यह वृत्ति यह attitude रखा तो पूरा का पूरा वायो मंदल पर गड़ जाएगा, आप वहाँ पर politics स्टार्ट कर देंगे उस organization में, घर में भी यह होता है, है ना, एक favorite बच्चा होगे आपका, अगर कोई एक बच्चा favorite हो गए, बीटी favorite हो गए आपकी, तो वहाँ पर politics शूरू हो जाती है, समद्रिष्टी, समानता रखना, घर में भी, उसी तरह कैसे office पे वही same, समद्रिष्टी रखना, तो यह चीज होगी वृत्ति से वायो मंदल खराब नहीं होता, तो शुद बन जाएगा, कई वर्णन करते हैं, कि क्या करें, वायो मंदल ही ऐसा था, अब क्या करें, बॉस ने उसको गलत बोला, तो हमें भी क्या करना पड़ा, हाँ जी, हाँ जी, करना पड़ा नहीं, तो प्रमोशन कैसे मिलेगी, आगे कैसे बढ़ेंगे, तो हाँ पे सत्यता का पर भी आ सकता है, क्योंकि उनकार, उनकी जो द्रिश्टी, उनका जो नजरीया है, वो अगर किसी और के पती है, तो आप एक दिन बन सकते हैं, है ना, उस चपेट में आ सकते हैं, तो ये वर्थी चेंज करना बहुत ज़रूरी है, घर में भी चेंज करना ज़रूरी है, वाईमंडलयत सता, चकड़ा चल रहा था, तो मेरे को भी घुस्सा आ गया, वो गलत कर रहते हैं उसके साथ में, तो मेरे को विक्कुल सहनी किया गे मेरे से, ये सब कुछ क्या है और के ओपर, पर दर्शन करके, पर स्थीति पर, मर लो किसी और स्थीति के कारण अपनी इसी भ्रति ब्गड़ जाना आ व्र η्रति का पर नहीं Czech मेरे बच्चे को एसके दिया मेरी पत्नीLuc को कि एक दिया मेरे डोस्त को जा मेरा मेरा परमात्मा कहते हैं सबस्षनाक्षी नहीं पाते हैं और उस जगह पर जहां पर आपको पानी डालना चाहिए आप और आग डाल देते हो तो वह खाराव हो जाता है मेरे परन के कारण यह सारी चोटी-चोटी महीन चीज हैं कि गहराई में हम चाह सकते हैं जब आप रमाको मरीज में आते हैं वह कहते हैं लेकिन वृत मतलब प्रतग्या वृत रखना मतलब प्रतग्या की इस मृत्थी से आपको और अगर वृत यारत हो कि आपने कहा था कि मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ मैं सेहनशील आत्मा हूँ मैं सामना करने वाली अपनी कमजोरियों को याद रखेगा और उकी कमजोरियों नहीं और उको सामना नहीं करना है और उको प्रिंट पॉइंट नहीं करना है मैं अपनी कमजोरियों को सामना करने वाली आत्मा हूँ लेकिन मैं हूँ किसका बच्चा मैं परमपिता परमात्मा का पवितर बच्चा हूँ महान आत्मा हूँ शक्तिशाली आत्मा हूँ गुणवान आत्मा हूँ गुणों का भंडार हूँ मैं मैं पतच से पावन बनने वाली आत्मा हूँ है ना तो ये सारे क्या हैं सुवामान याद रखियेगा तो बाबा कहते हैं लेकिन वृत प्रतग्या की स्मृति से वृति को श्रेश्ट बना दो तो शक्तिशाली बन जाएंगे हम प्रतग्या भूल जाते हैं याइं रहे तो यह है वृति को मैंटें करने तो आज के ऐई श्रीवर्दान अगर आपके पास में कोई कमेंट हो, सब्सक्राइब कोई सजेशन हो जरूर डालीगा, आपका एक्सपीरियंस हो जरूर डालीएगा इसको तो आज के आपको दिन शुभ हो, आप सुखी रहें, खुश रहें, तन दुरूस रहें, ओम शानती